नमस्कार दोस्तों, tulika darshan चैनल में मैं Rama Shankar Dimri आपका स्वागत करता हूं। पिछले अंक में हमने पश्चिम की कला के बारे में देखा था और पश्चिमी जगत में हमने प्रागैतिहासिक चित्रों को देखा। पिछले एपिसोड को अगर आपने नहीं देखा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। आज के अंक में हम बात करेंगे मिस्र की कला की और देखेंगे कि किस प्रकार मिस्र की सभ्यता संस्कृति के अंदर कलाओं को स्थान दिया गया और जानेंगे कि क्यों मिस्र की कला को अंत्येष्टि की कला कहा जाता है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। मिस्र की कला अंत्येष्टि की कला है। इनके प्रधान केंद्र मकबरे हैं, जिनका राजकीय विशाल रूप ही पिरामिड है। इस कला का इतिहास 3000 वर्ष पूर्व का है। यह संपूर्ण कला मृतकों की पुस्तक में वर्णित जीवन के आधार पर विकसित हुई है। अब देखिए, यहाँ पर जो मिस्र की कला है उसे अंत्येष्टि की कला कहा जाता है। अब क्योंकि अंत्येष्टि की कला इसलिए कहा जाता है क्योंकि मिस्र में जब भी संस्कृति की बात की जाती है या संस्कृति के चिन्ह को खोजा जाता है तो उनको पिरामिडों में ही खोजा जाता है। और जो ये पिरामिड है एक प्रकार के ये जो मिस्र के शासक थे, मिस्र के सम्राट थे, फराओ, अ, सम्राट होते थे वहाँ पर, तो उनके ये मकबरे हैं और इनका विशाल रूप जो है पिरामिड के रूप में हमें दिखाई देता है। और इस कला का जो इतिहास है वो 3000 वर्ष पूर्व का है और ये संपूर्ण कला मृतकों की पुस्तक बुक ऑफ द डेड में वर्णित जीवन के आधार पर विकसित हुई है। मिस्र की कला को समझने से पहले हमें मिस्र का इतिहास भी समझना आवश्यक है, तभी हम मिस्र की कला को मिस्र के इतिहास के साथ में जोड़ करके समझ पाएंगे। मिस्र की सभ्यता का मानव जो था बादामी रंग का, वह नाटे कद का था, वह इसकी खोपड़ी लंबी खींची हुई थी। तो आपने यहाँ पर जो चित्र दिखाई दे रहा है ये मिस्र में, अ, जो पाए गए, अ, जीवाश्म थे मानव के, जो कंकाल मिले हैं वहाँ पर, उस कंकाल के अध्ययन से ये पता चला है कि जो मानव था वहाँ पर वो बादामी रंग का होता था और इसका जो कद होता था वो छोटा था और खोपड़ी लंबी खिंची हुई थी। कुछ कुछ एलियंस जैसे ये, अ, मिस्र के जो लोग थे वो दिखाई देते थे। सन सत्रह सौ अट्ठानवे में नेपोलियन की सेना के अधिकारी को रोजेता शिला मिली, जिस पर मिस्र की लिपि के साथ दो अन्य लिपियों में कुछ लिखा हुआ था, लेकिन नेपोलियन के अधिकारी रोजेता शिला की लिपि को पढ़ने में कामयाब नहीं हो सके और नेपोलियन यह नहीं जान पाया कि इस शिला में क्या लिखा था। फ्रेंच विद्वान सांपोलियो तथा अंग्रेज विद्वान यंग ने इस शिला को पढ़ने में कामयाबी हासिल की। अब देखिए, वहां पर नेपोलियन के जो अधिकारी थे वो तो नहीं पढ़ पाए थे इस शिला में क्या लिखा था, लेकिन जो फ्रांस के एक विद्वान थे शाम्पोलिया और अंग्रेज विद्वान यंग, इन दोनों ने संयुक्त रूप से जब इस शिला का अध्ययन किया तो उन्होंने इस शिला में लिखे हुए जितने भी स्क्रिप्ट थे उनको पढ़ने में कामयाबी हासिल की, यानी कि एक प्रकार से उन्होंने इस पत्थर पे लिखी हुई जो भी लैंग्वेज थी इसको डिकोड किया और ये पढ़ने में कामयाब हुए कि ये जो यहाँ पर जितने भी राजवंश थे उन राजवंशों का इसमें संक्षिप्त इतिहास इसमें लिखा हुआ था। तो ये जो आप यहाँ पे चित्र देख रहे होंगे ये रोजेता शिला है जो नेपोलियन के सैन्य अधिकारियों को प्राप्त हुई थी और वर्तमान में ये इजिप्ट के काहिरा संग्रहालय में रखी गई है। अब हम बात करते हैं मिस्र की कला को। देखिए, मिस्र की सभ्यता में खुफू, खफरे और मैंकुरे व तूतनखामन प्रसिद्ध सम्राट हुए हैं। ठीक है, तो ये जैसे आप अगर मुगल चित्रकला को पढ़ते हैं तो वहाँ पर अकबर, जहांगीर, बाबर, हुमायूं ये सब पढ़ते हैं। ठीक उसी प्रकार से मिस्र की सभ्यता में जो वहाँ के मुख्य शासक थे, जो राजा थे, उनमें खुफू, खफरे, मैंकुर और तूतनखामन, ठीक है, ये प्रसिद्ध सम्राट वहाँ पर हुए। इन्हीं सम्राटों के मकबरों को आज हम पिरामिड के रूप में देखते हैं या जानते हैं। ठीक है, तो आप नीचे जो इमेज देख रहे हैं वो खुफू, खफरे और मैकुरे की है। ये जो मूर्तियां हैं इनकी, ये भी काहिरा संग्रहालय में संग्रहित की गई हैं। मिस्र के अगर हम इतिहास को जाने तो अठारह में सम्राट मैकुरे की ममी निकाले जाने के बाद गुम हो गई, यानी कि जो मैकुरे जो वहाँ के सम्राट थे, जब उनकी ममी यानी कि उनके जो शव को, क्योंकि अंत्येष्टि की कला है तो यहाँ पर शव को प्रिजर्व करके रखा जाता था और उनका मानना ये था कि कभी न कभी ये जो हमारे राजा हैं जिनका ये शव है, कभी न कभी ये जो पुनः जीवित होंगे। तो जीवित जब ये होंगे उस समय तक इनका शरीर सुरक्षित रहना चाहिए। 1838 में सम्राट खफरे की ममी इंग्लैंड ले जाते समय जहाज डूबने से नष्ट हो गई और जब 1838 में सम्राट खफरे की ममी को भी जो है पुरातत्वविद, जो इंग्लैंड के पुरातत्वविद थे, तो ये अपने संग्रहालय के लिए इस ममी को ले जा रहे थे समुद्री मार्ग से, और इनका जहाज़ डूब गया था, तो सम्राट खफरे की ममी भी नष्ट हो गई थी, डूब गई थी। 1922 में लॉर्ड कार्नवान और हावर्ड कार्टर ने तूतनखामन के मकबरे का द्वार सफलतापूर्वक खोला। तो आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर ये इस प्रकार की एक आ, ममी रखने का एक ये कॉफिन होता है। जैसे आपने ईसाइयों में भी देखा होगा कि जब व्यक्ति के शव को किसी पेटी में रखा जाता है तो वो इस प्रकार की वहाँ पर बनाई जाती थी। तो ये जो शव पेटिकाएँ होती थी इनको भी काफ़ी अच्छे ढंग से इन पर भी चित्रों को बनाया जाता था। तो आप यहाँ पर देखिए चित्र में देख रहे होंगे कि इनमें जिस व्यक्ति की मौत होती थी, यानी कि जिस शासक को रखा जाता था, उस शासक का इस शव पेटिका पर चित्र बनाया जाता था और इस शव पेटिका पर जितना ज़्यादा अलंकृत चित्र होता था, ये माना जाता था कि ये व्यक्ति उतना ही रसूखदार है, उतना ही ये पावरफुल व्यक्ति रहा होगा। अब देखिए ये वो ममीज़ हैं जिनको जब इन पेटियों को खोला गया तो उनके अंदर इस प्रकार की जो ममीज़ थी, जो शव थे जिनको उपचारित करके प्रिजर्व करके रखा गया था, तो इस प्रकार से वो शव आज भी जो दिखाई देते हैं। अब देखिए यहाँ पर मिस्र की कला को समझने से पहले मिस्र के इतिहास को समझना जरूरी है। इतिहासकारों ने इसके लिए मिस्र की सभ्यता को कई कालखंड में विभाजित किया है। अब देखिए किसी भी चीज़ को समझने के लिए आप उसको जब तक कालखंडों में विभाजित नहीं करेंगे, आप ये पता नहीं कर पाएंगे कि कौन सा घटनाक्रम पहले हुआ, कौन सा घटनाक्रम मध्य में हुआ और कौन सा घटनाक्रम अंत में हुआ। तो किसी भी इतिहास को जानने के लिए इतिहासकार जो है उस सभ्यता के कालखंड को, उसके टाइम पीरियड को अनेक कालखंडों में डिवाइड कर देते हैं, विभाजित कर देते हैं। अब यहाँ पर देखिए जो मिस्र का इतिहास है उसको देखिए, पहला जो भाग है इसमें प्रागैतिहासिक प्राग राजवंशीय युग। इस समय यहाँ पुरापाषाण नवपाषाण युग के आखेटक मानव के चिन्ह प्राप्त हुए। दूसरा जो कालखंड इन्होंने माना है प्राक फराउनी या मेम्फाइट युग, ये 5000 से 2850 ईसा पूर्व तक मिस्र में राजवंशों की स्थापना हो चुकी थी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर 5000 से 2850 ईसा पूर्व तक मिस्र के अंदर जो डायनेस्टीज थी वो डायनेस्टी इस्टेब्लिश हो चुकी थी, वहाँ पर राजवंशों की स्थापना हो चुकी थी। तीसरा जो है फराउनी मेम्फाइट युग, वहाँ पे प्राग था, यहाँ पर फराउनी मेम्फाइट युग है। ये 2850 ईसा पूर्व से 2050 ईसा पूर्व में नारमेर नामक शासक के समय तक रहा और नारमेर नामक जो शासक था इसने पूरे मिस्र का एकीकरण किया था। तो इसमें भी देखिए जो फराउनी युग है यानी मेम्फाइट युग है, इसको भी दो भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है थीनी राजवंश। थीनी राजवंश के समय में मेम्फिस नगर की स्थापना हुई, इसी कारण इस युग को मेम्फाइट युग कहा जाता है। तो कई बार ये भी प्रश्न पूछ लिया जाता है कि मेम्फाइट जो नगर है वो किस राजवंश ने स्थापित किया था, तो थीनी राजवंश के समय में मेम्फाइट युग शुरू हो जाता है, यानी कि और मेम्फाइट जो इन्होंने मेम्फिस नगर स्थापित किया था उसी कारण इस युग को मेम्फाइट युग कहा जाता है। इसमें जो दूसरा खंड है, ख खंड है, प्राचीन राज्य, तो इसके अंदर देखिए मिस्र के इतिहास का प्रमुख युग भी इससे कहा जाता है, क्योंकि इस समय शासकों के मृत शरीरों को समाधियों के रूप में सुरक्षित रखा जाता था। इन समाधियों को मस्तबा कहा जाता था, जिन्हें आज हम पिरामिड के रूप में देखते हैं। चौथा जो पार्ट है इसमें थीबन युग, यानी कि 2050 ईस्वी से एक हज़ार पिचासी ईसा पूर्व तक थीब्स के शासकों ने मिस्र पर राज किया और इनके समय में पनपी कला को थीबन कला कहा जाता है। यानी कि इन्हीं के जो राजवंश के नाम पर यहाँ पर 2050 से एक हज़ार पिचासी ईसा पूर्व में जो कला यहाँ पर विकसित हुई उसको थीबन कला कहा जाता है। तो इस प्रकार से भी प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। पांचवा है परवर्ती युग, एक हज़ार पिचासी ईसा पूर्व से 332 ईसा पूर्व तक ये जो परवर्ती युग रहा है। छठा है यूनानी, रोमन तथा बेजांटाइन प्रभाव का युग, 332 ईसा पूर्व से 641 ईसा पूर्व तक ये कालखंड रहा है। सातवां था मिस्र में इस्लाम का प्रभाव, यानी कि ये जो सातवां खंड किया इन्होंने, यहाँ से जो मिस्र की सभ्यता थी उसके अंदर इस्लाम धर्म का प्रवेश हो जाता है और धीरे-धीरे करके जो पूरा का पूरा मिस्र था उसके अंदर इस्लाम धर्म का प्रभाव स्थापित हो जाता है। वहाँ पर भी फिर जो है इस्लाम धर्म के मानने वालों की संख्या बढ़नी शुरू हो जाती है। मिस्र की कला, क्योंकि हमें मालूम है कि ये कला अंत्येष्टि की कला है और मिस्र के लोगों का विश्वास था कि शरीर में दो आत्माओं का निवास होता है। ठीक है, अब ये जो दो आत्माएं हैं जिसके कारण ये शरीर को सुरक्षित रखते थे, तो पहली आत्मा का नाम था बा, जो शरीर निर्जीव होने के बाद स्वच्छंद विचरण करती है और फिर वापस शरीर में लौट आती है। दूसरी आत्मा का नाम था का, जो ये भी वापस शरीर में लौट कर आती थी और शरीर को ज्ञान संपन्न बनाती थी। तो जो इनकी पुस्तक थी उसमें इन आत्माओं का जिक्र था और इसी कारण ये अपने शासकों सम्राटों के शरीरों को नष्ट नहीं होने देते थे, उनको प्रिजर्व करके ममीज़ के रूप में इन शवपेटिकाओं में सुरक्षित रखते थे। उनका ये मानना था कि जो बा और का नाम की जो दो आत्माएं हैं ये किसी न किसी दिन वापस इस शरीर में लौटेंगी और ये शरीर फिर से जिंदा होगा, इसलिए यहाँ पर इन शवों को संभाल करके रखा जाता था। इसीलिए इस पूरी की पूरी कला को अंत्येष्टि की कला कहा जाता है। जब राजा या राज परिवार में किसी की मृत्यु होती थी तो राजा के शरीर को एक सुंदर से शरीर आकृति वाले कॉफिन में रखा जाता था। तो आप यहाँ पर एक शव पेटिका देखा, देख रहे होंगे जो कि ठीक उसी प्रकार फेराओ के जो राजा होते थे वहाँ पे उन्हीं की भांति इस पेटिका को बनाया जाता था और इस पेटिका के ऊपर भी उस राजा का मुखाकृति अंकित की जाती थी, उस राजा की मुखाकृति को बनाया जाता था और साथ में उस पूरी की पूरी शवपेटिका को भी काफ़ी अलंकृत चित्रों से सजाया जाता था और इसके अंदर फिर राजा के शव को उपचारित करके जो है मम्मी के रूप में सुरक्षित रखा जाता था।
अभी आप यहाँ पर इन पेटिकाओं को देख रहे होंगे कि ये अलग-अलग पेटिकाएँ आपको दिखाई दे रही होंगी। तो यहाँ पर कुछ महिला जो शासिकाएँ थी या महिला जो रानियाँ थी उनकी भी यहाँ पर जो ममी प्राप्त हुई है। और आप देख रहे होंगे कि इन पेटिकाओं को, इन शव पेटिकाओं को बहुत ही अलंकृत ढंग से चित्रकारी करके इनको सजाया जाता था। और आप देख रहे होंगे कि जो ममीज़ होती थी उनको उपचारित कर, उनको खास जो एक कपड़ा होता था उन कपड़ों से बनी हुई जो एक रिबन टाइप की जो पट्टियाँ होती थी उनसे इनको लपेटा जाता था और फिर इस ममी के पेटी में रखा जाता था। इस कॉफिन में संबंधित व्यक्ति के जीवन की प्रमुख घटनाओं को भी चित्रित किया जाता था। जिन चित्रों की मैं आपसे बात कर रहा था कि इन जो कॉफिन है, ये शव पेटिकाएं हैं, इनमें संबंधित व्यक्ति के जीवन की प्रमुख घटनाओं को भी चित्रित किया जाता था। अगर किसी शासक ने कोई बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी है किसी अन्य शासक के ऊपर, तो उसके शव की जो पेटी होती थी बनी हुई, उसमें उससे संबंधित, उसके जीवन से संबंधित जो भी प्रमुख घटना थी उसको भी चित्रित किया जाता था। साथ ही इनको, इनके लिए विशेष प्रकार के बने मस्तबों अर्थात पिरामिडों में सुरक्षित रखा जाता था। वहाँ पर अलग-अलग जो राजा या राज परिवार होते थे उनके अपने-अपने मस्तबे बनाए जाते थे, पिरामिडों के रूप में उनको सुरक्षित वहाँ पर रखा जाता था। और पिरामिडों की दीवारों पर भी सुंदर चित्रों को बनाया जाता था। यानी कि पिरामिड के अंदर जो कक्ष बने होते थे उन कक्षों को भी, उनकी दीवारों को भी काफ़ी सुंदर चित्रों से सजाया जाता था। साथ ही जो ये पेटिकाएँ होती थी जिनके अंदर इन शवों को रखा जाता था, तो इन शवों के साथ में बहुमूल्य आभूषण, बहुमूल्य जो जेवरात होते थे उन शासकों से संबंधित, उन को भी यहाँ पर उनकी मम्मी के साथ में रखा जाता था। और ये माना जाता था कि इनका भी जो उपयोग जब ये पुनर्जीवित होंगे तो इन आभूषणों का, इन जो भी वहाँ पे हथियार उनके साथ रखे जाते थे, ये इनके पुनर्जीवन में इनके काम आएंगे। और शायद इसीलिए जितने भी वहाँ पे लुटेरे हैं जो इन पिरामिडों के अंदर तोड़फोड़ करते हैं, ममीज़ को ढूंढने का कार्य करते हैं, वो इसीलिए करते हैं, वो इसी लालच में इन मम्मियों को खोजते हैं कि ममीज़ के साथ में जो भी बहुमूल्य आभूषण, हीरे जवाहरात या जो भी कीमती सामान रखा जाता था, उनको लूटने के लिए ही जो लुटेरे हैं वो इन पिरामिडों में जो है खोजबीन करते थे। और शायद यही कारण है कि बहुत सारी जो ममीज़ हैं जिनका काहिरा संग्रहालय के अंदर सुरक्षित रखा गया है, उनमें से भी बेशकीमती सामान जो है लुटेरों के द्वारा चोरी कर लिया गया है। और मिस्र के अंदर इस प्रकार के कई सारे गैंग बहुत ही सक्रिय रूप से अपनी भूमिका निभा रहे हैं। वे आज भी जो है गुप्त तरीके से पिरामिडों के अंदर ममीज़ को खोजने का कार्य करते हैं, क्योंकि जो ये ममीज़ रखी जाती थी पिरामिडों के अंदर, तो यहाँ पर भी काफ़ी सारे गोपनीय कक्ष बने हुए हैं। यानी कि आम इंसान को ये पता नहीं होता कि पिरामिड के किस भाग में कहाँ पर ममीज़ को जो है छिपाया गया है। ठीक है, तो इसलिए भी जो ये ममीज़ बनी हुई हैं, ममीज़ वहाँ पर रखी जाती थी, उनको लूटा जाता था। कोमल अहमार की समाधि में मिस्र का प्राचीनतम सुरक्षित चित्र प्राप्त किया गया है। देखिए यहाँ पर एक और शासक का नाम आया है कोम अल अहमार, तो इसकी समाधि में मिस्र का प्राचीनतम सुरक्षित चित्र जो है प्राप्त किया गया था। इन चित्रों में छह जलपोत, अनेक मानवाकृति व पशु चित्रित किए गए हैं। तो ये भी काफी प्राचीनतम चित्र हैं जो कोम अल अहमार के समाधि में प्राप्त किए गए हैं। सम्राट नारमेर के समय मिस्र के जो चित्र बनाए गए, उन्होंने मिस्र की कला को संसार की अन्य चित्रकलाओं में श्रेष्ठ स्थान प्राप्त किया है। ठीक है, सम्राट जो नारमेर थे उनके समय में जो बने हुए चित्र हैं उनको काफ़ी अच्छा माना जाता है और इसी कारण जो मिस्र की कला है वो अन्य जो चित्रकलाओं से श्रेष्ठ स्थान पर आ चुकी है। अब हम बात करें देखो मिस्र की कला की जो अन्य जो तथ्य है उनके बारे में बात करें तो देखिए मिस्र के चित्रों में प्राकृतिक रूप से उपलब्ध रंगों का ही उपयोग किया गया है। खनिज लौह यानी मंडूर जनित लाल व पीला रंग, ठीक है, यहाँ पर लाल व पीला रंग एक मंडूर नाम का एक खनिज तत्व है उससे प्राप्त किया जाता था। नीले पत्थर से प्राप्त इंद्रनील, तांबे से प्राप्त नीला व हरा रंग, श्वेत तथा काले रंग का प्रयोग भी यहाँ पर किया गया है। मिस्र के मनुष्यों के चित्रों में बाद में शरीर को एक ऊर्ध्व रेखा द्वारा दो समभागों में विभाजित किया गया है। ठीक है, यहाँ पर देखिए जब सम्राट नारमेर आ जाते हैं उनसे जो पूर्व जो मानव के चित्र बनाए गए थे वे उतने उच्च कोटि के नहीं थे, लेकिन नारमेर के आने के बाद मनुष्य के चित्रों में शरीर को एक ऊर्ध्व रेखा द्वारा सम भागों में विभाजित किया गया, यानी कि दो समभागों में विभाजित यहाँ पर किया गया। जहाँ एक और आकृति के नियम बने थे वहीं दूसरी ओर गूढ़ाक्षर लिपि का भी विकास हुआ। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ, नारमेर के आने के बाद कि आकृतियों में जो आकृतियों को बनाने के जो नियम थे वो भी बनाए गए कि किस प्रकार से मानव के चित्रण को किया जाएगा। वहीं पर गूढ़ाक्षर लिपि का भी विकास हुआ, यानी कि चित्रों के साथ में कुछ वहाँ पर स्क्रिप्ट भी लिखी जाती थी। जैसे आपने सिंधु घाटी की सभ्यता में मोहरें आप वहाँ पर प्राप्त हुई हैं तो उनके साथ में कुछ लिपियों को लिखा गया था। इसी प्रकार मिस्र की जो चित्र हैं उन पे भी गूढ़ाक्षर लिपि में लिखने का विकास नारमेर के समय में प्रारंभ हो चुका था। मिस्र के प्रारंभिक चित्रों में स्त्री को गाय के सींग तथा कान लगाकर उन्हें स्वर्ग से संबंधित दर्शाया गया है। ठीक है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है और इसी प्रकार आप पहचान सकते हैं कि ये जो स्त्री का चित्र है ये किस कला से संबंधित है। तो यहाँ पर जो स्त्री के चित्र में स्त्री को गाय के सींग तथा कान लगाकर उन्हें स्वर्ग से संबंधित दर्शाया गया है। देखिए यहाँ पर मिस्र में सौ पेटिकाओं में चित्र बनाए गए, वहीं राजभवनों में भी भित्ति चित्र को बहुतायत में बनाए गए हैं। वहाँ पर देखिए जिस प्रकार से सौ पेटिका में चित्र बनाए जाते थे उसी प्रकार पिरामिडों के अंदर और जो राजमहल होते थे उनकी दीवारों पर भी जो है भित्ति चित्रों को बनाया जाता था। तो यहाँ पर आपको एक चित्र दिखाई दे रहा होगा। तो इस चित्र में देखिए आपको जो मानव पशु के रूप में दिखाई दे रहा है, जिसका जो सिर है पशु के रूप में है, वो यहाँ पर देवता के रूप में है और उनके पृष्ठभूमि पर आपको गूढ़ाक्षर लिपियों में यानी कि चित्रात्मक एक लिपि में कुछ लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। तो इस प्रकार वहाँ पे नारमेर के समय में चित्रों का बनना शुरू हो चुका था। अब आप देख सकते हैं कि किस प्रकार वहाँ पर जो भित्ति चित्र हमें प्राप्त हुए हैं। तो देखिए यहाँ पर एक जो संगीतज्ञ और नर्तकियों का एक चित्र दिखाई दे रहा है। ये चित्र भी काफ़ी प्रसिद्ध चित्र है और मिस्र की सभ्यता में इस चित्र का अंकन बहुत जगह पे हमको देखने को मिलता है। तो आप देख सकते हैं, देखिए दूसरा चित्र में आपको कृषि करते हुए एक महिला और पुरुष को दिखाया गया है। वहाँ पर देखिए इनके हाथ में एक हसिया है और ये जो है गेहूं की बालियों को काट रहे हैं। तो देखिए वहाँ पर कृषि संबंधित चित्र भी बनाए गए थे। इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि ये वाला जो चित्र है ये देवताओं से संबंधित करके बनाया गया है। इसमें जो है देवदूत को दिखाया गया है और इसमें जो महिला है जिसके पंख बनाए गए हैं इसको फरिश्ते के रूप में यहाँ पर दिखाया गया है। तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से वहाँ पर चित्र बनाए जाते थे। तो देखिए ये इजिप्शियन गॉड्स के चित्र हैं, यानी कि जो मिस्र में जिनको देवता की संज्ञा दी गई है, तो इस प्रकार से देवताओं के चित्रों को वहाँ पर बनाया जाता था। अब बात करते हैं मिस्र की कला की विशेषताओं की। अब देखिए यहाँ पर मिस्र में सभी प्रकार के कलाकारों को हेमूत कहा जाता था। ठीक है, तो ये प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है कि वहाँ पर जो कलाकार होते थे उन्हें क्या कहा जाता था मिस्र की सभ्यता में। तो किसी भी प्रकार के कलाकार होते थे उनको हेमूत कहा जाता था, चाहे वो चित्रकार हो, मूर्तिकार हो या वास्तुकार हो, उन्हें हेमूत के नाम से ही पुकारा जाता था। मिस्र की कलाएं स्थानीय प्रकृति से प्रभावित थी। तो आपने देखा भी होगा कि वहाँ पर जितने भी वहाँ पर चित्र बने वो स्थानीय प्रकृति से प्रभावित चित्र बनाए गए हैं।
मिस्र की कला सपाट है, दृष्टि भ्रम नहीं दिखाई देता है मिस्र के चित्रों में। तो आपने देखा होगा कि जो भी मिस्र के चित्र हैं वहाँ पर, मिस्र की कला में जो भी चित्र आपको दिखाई देते हैं वो थ्री डी इफेक्ट वाले नहीं हैं, वो टू डी इफेक्ट वाले हैं और किसी भी प्रकार का वहाँ पर दृष्टि भ्रम नहीं दिखाई देता है। छाया प्रकाश भी वहाँ नहीं दिखाया गया है, यानी कि किसी भी प्रकार से छाया प्रकाश को भी वहाँ पर नहीं दिखाया गया है। अगर छाया प्रकाश को दिखाया होता तो वो थ्री डी इफेक्ट वाले चित्र बन जाते, इसीलिए वहाँ पर सपाट चित्रों को दिखाया गया है और सपाट रंग से ही रंगों को भरा गया है। अब बात करते हैं मिस्र की मूर्तिकला की। तो मिस्र में सिर्फ चित्र ही नहीं बने बल्कि मूर्तिकला भी उच्च कोटि की बनी थी। मिस्र में पिरामिडों को सजाने व भव्यता दिखाने के लिए बड़ी-बड़ी फराओं की मूर्तियां बनाई गई थी। अब आप देख सकते हैं काहिरा के निकट गीजा के पिरामिडों और सक्कारा के नफरू की समाधियों, फराउनों के मस्तबों में इन मूर्तिकलाओं को देखा जा सकता है। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि जो वहाँ के शासक होते थे उनको फराओ कहा जाता था और इसी प्रकार से उनको मूर्तियों में भी दर्शाया जाता था। देखिए यहाँ पर मिस्र की जब हम मूर्तिकला के बारे में बात करते हैं तो स्फिंक्स नरसिंह की जो मूर्ति है लगभग 2500 ईसा पूर्व इसका निर्माण काल माना जाता है। तो ये काफ़ी प्रसिद्ध यहाँ पर मूर्ति है। खफरे के पिरामिड से खफरे के मंदिर तक जाने वाले रास्ते के बीच में यह मूर्ति स्थित है। इसमें शरीर सिंह का है यानी कि शेर का है, चेहरा पुरुष का है। इसका जो इसकी लंबाई इसकी लंबाई 240 फीट है, ऊंचाई छियासठ फीट और चेहरे की चौड़ाई तेरह दशमलव पाँच फीट और पंजे लगभग 50 फीट लंबे हैं। ठीक है, तो ये जो स्फिंक्स की मूर्ति है ये भी मिस्र की कला में काफ़ी अपना महत्वपूर्ण स्थान रखती है। तो आपने देखा भी होगा इस पूरे के पूरे स्कल्पचर को। तो आप यहाँ पर जो चित्र में देख रहे हैं ये स्फिंक्स नरसिंह की मूर्ति है, लगभग पच्चीस सौ ईसा पूर्व इसको बनाया गया था। तो आप देख सकते हैं कि इस मूर्ति को कितने विशाल काय रूप में जो है बनाया गया था और इस मूर्ति को देखने के बाद आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो मिस्र की जो संस्कृति है वहाँ पर किस प्रकार से आज भी ये पता नहीं चल पाया कि पिरामिडों का निर्माण किस प्रकार से हुआ, इन बड़ी-बड़ी मूर्तियों का निर्माण कैसे हुआ उस दौर में, जबकि आधुनिक जो मशीनें हैं आज हमारे पास उपलब्ध हैं, लेकिन उस ज़माने में ना ही हमारे पास इतनी बड़ी-बड़ी क्रेन्स थी, ना ही इतने बड़े-बड़े उपकरण रहे होंगे कि इतने बड़े-बड़े पहाड़ों को काट करके वहाँ पे मूर्तियों का निर्माण किया गया। तो ये भी काफ़ी आश्चर्यजनक विषय है। रिलीफ चित्रों की बात करें तो देखिए मिस्र में पिरामिडों की दीवारों व राजमहल की दीवारों पर रिलीफ पद्धति से भी चित्रों का निर्माण किया गया है। काहिरा संग्रहालय में आज भी काफ़ी सारे रिलीफ कार्य को सुरक्षित रखा गया है। तो अब आप ये देख सकते हैं कि जो मिस्र में चित्र तो मिले ही हैं, मूर्तियां भी मिली हैं, साथ ही जो वहाँ पर रिलीफ का वर्क भी आ, मिस्र में किया गया है। तो आप देख रहे होंगे चित्र में कि किस प्रकार से वहाँ पर उत्कीर्णन कार्य, दीवार पर उत्कीर्णन कार्य किया गया है। तो देखिए, आप इन नमूनों से देख सकते हैं कि किस प्रकार वहाँ पर रिलीफ वर्क भी किया जाता था। और आज के अंक का हमारा प्रश्न है, आर्ट शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? और आपको विकल्प दिए गए हैं संस्कृत, लैटिन, रोमन और फारसी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आप कमेंट करके जरूर दीजिएगा। पिछले अंक में हमने आपसे प्रश्न पूछा था, जिव्या सोमा मोसे का संबंध किस लोक कला से है? और विकल्प थे मधुबनी, वारली, सांझी और गोदना। तो जिव्या सोमा मोसे का संबंध वारली लोक कला से रहा है और यह महाराष्ट्र की एक लोक कला है। इस प्रश्न का सबसे पहले जवाब दिया धर्मेंद्र कुमार जी ने, पूनम द्विवेदी जी ने, हिमांशु गुप्ता जी, पिंकी चौहान जी, जगमोहन अग्र जी, पवन कुमार जी, नीतू सैनी जी, फुरकान अहमद जी, गुरुपाल धीमान जी, परमहंस राव जी और प्रेमा मेहता जी ने। आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं कि आपने इस प्रश्न का सही जवाब दिया। तो ये था tulika darshan चैनल का आज का अंक, जिसमें हमने मिस्र की कला के बारे में जाना और देखा कि ऐतिहासिक तथ्य वहाँ पर क्या रहे हैं, और ये भी देखा कि अंत्येष्टि की कला मिस्र की कला को क्यों कहा जाता है। तो आपको आज का एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपके कोई भी सुझाव हों तो उन्हें भी कमेंट करके ज़रूर हमें भेजिएगा। अगर आप हमारे साथ में नए जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, साथ ही वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। तो आज के एपिसोड में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।